Hey friends, spoken English day 21 में आपका बहुत बहुत स्वागत है and welcome back to educational channel by Ritashu. अगर आपको रिमेंबर हो तो हमने प्रीवियस वीडियोस में, प्रीवियस क्लास में स्पेशली सीखा था उसका, कि अगर हमें उसका कहना है, हमारा कहना है, मेरा कहना है, उन लोगों का कहना है, तो हम किन वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं। हिज उस लड़के के लिए, हर उस लड़की के लिए, आवर हमारे लिए, माई मेरे लिए, देयर उन लोगों के लिए एंड इट्स उस वस्तु के लिए। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि अगर हमें इन वर्ड से किसी सेंटेंस को शुरू करना हो तो हम कैसे करेंगे। जैसे कि I am Ankita, अपना इंट्रोडक्शन, अपना नाम बताने के लिए मैं अंकिता हूँ, तो हमने बोला I am Ankita. ठीक है, मेरा नाम अंकिता है। नाम हम दो प्रकार से बता सकते हैं, मैं अंकिता हूँ और मेरा नाम अंकिता है, my name is Ankita, right. लेकिन अगर हमें बोलना हो उसका नाम अंकिता है, उसका नाम रवि है, तो हम माई नहीं बोलेंगे। उस लड़के का नाम रवि है तो his, his name is Ravi. उस लड़के के लिए हमने हिज का इस्तेमाल करा, his name is Ravi. उस लड़की का नाम कविता है, अब लड़की के लिए क्या लगेगा, हर, उस लड़की हर, हर नेम इज़ कविता। उस लड़की का नाम कविता है, her name is Kavita. Next है, हमारा नाम अंकिता, कविता और रिया है। हमारे के लिए लगेगा आवर, आवर अब एक से ज़्यादा नाम है तो नेम्स, और ज़्यादा लोग हैं तो आर। अवर ने, our names are Ankita, Kavita and Riya. Our names are Ankita, Kavita and Riya. उन लोगों के नाम रवि, कवि और शशांक हैं। उन लोगों के लिए लगेगा देयर, एक से ज़्यादा नाम है नेम्स, इसकी जगह लगेगा are, Ravi, Kavi and Shashank. Their names are Ravi, Kavi and Shashank. अब बात करते हैं उस कुत्ते की। उस कुत्ते का नाम जैकी है, तो उस कुत्ते के लिए हम इट्स का इस्तेमाल करेंगे। Its name is Jackie. क्या बोलेंगे? Its name is Jackie. Thank you so much for watching friends. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. Bye for now, have a good day and take care. जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, अभी के लिए इतना ही। Bye for now, take care.